Hello and welcome दोस्तों, मेरा नाम है सैफ और आप देख रहे हैं the market India. बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the market India में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे आरबीएल बैंक के बारे में। जी हाँ, आज भी गिरावट आई है इसमें। अब क्या करें, ALART हो जाओ प्लीज़, इसमें ALART होने का अब टाइम आ चुका है, तो प्लीज़ आपको ALART रहना पड़ेगा। तो दोस्तों हम आज की डेट की बात करें सबसे पहले तो आज है 12 मई 2020 और हम बात करेंगे कल के लिए, यानी कि 13 मई 2020 वेडनेसडे के लिए। तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं आज की वीडियो अपनी। दोस्तों दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आपका जो वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है तो हम आप उसका रिप्लाई करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो हमारे जो कल की वीडियो आरबीएल बैंक की वीडियो में जो कल की कमेंट है वो है चार कमेंट है, सॉरी तीन, जो वीडियो से रिलेटेड जो कमेंट है वो तीन है। तो सबसे पहला कमेंट है प्रशांत सलवा सालवाकर सावालकर एंड महेश साहू एंड ब्रिजेश दिहोरा दियोरा जी दियोरा सॉरी। तो इनके कमेंट है, तो इनका हम रिप्लाई करेंगे अपनी वीडियो में। तो चलिए हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम आ गए इंडिया एनएससी की वेबसाइट से और यहाँ से सबसे पहले आज किसी कारोबार की डिटेल जानेंगे, आज इसमें कैसा कारोबार रहा। तो आरबीएल बैंक के लिमिटेड और हम प्राइसिंग की बात करें एक सौ सोलह रुपये पचानवे पैसे इसका आज का क्लोजिंग प्राइस रहा, जो इसने पंद्रह पैसे की जो कि इनने गिरावट दी, जो ज़्यादा भारी गिरावट नहीं है, बट इसमें जो अगर हम इसकी प्री क्लोजिंग की बात करें तो एक सौ सत्तर रुपये दस पैसे इसके प्री क्लोज रहा था और ओपन हुआ एक सौ चौदह रुपये पे। जी हाँ, ये ओपन ही आज तीन रुपये के गिरावट के साथ, तीन रुपये दो रुपये समथिंग के गिरावट के साथ ओपन हुआ आज। ये गिरावट के साथ ये ओपन हुआ क्योंकि मार्केट नीचे ओपन हुआ था तो ये भी गिरावट के साथ ओपन हुआ और बैंक निफ्टी पे बराबर नीचे गिरता गया आज। हाई की बात करें इसकी तो हाई गया था ये एक सौ अट्ठारह रुपये चालीस पैसे। जी हाँ, एक सौ अट्ठारह रुपये चालीस पैसे गया। और लो की बात करूँ तो मैं लो रहा था एक सौ ग्यारह रुपये बीस पैसे। जी हाँ, लो जैसा कल मैंने अपनी वीडियो में बताया, जैसे डर दिखा था इसमें कि 110 के आसपास ही जा सकता है, 110 105, वही हुआ। ये 111 पर लो जरूर बना, बट यहाँ से इसने रिकवरी दिखाई और ये एक सौ सोलह रुपये पिछहत्तर पैसे पे क्लोज हुआ। अगर हम इसके ट्रेड वॉल्यूम शेयर की बात करें तो ट्रेड वॉल्यूम शेयर रहा था इसका तीन करोड़ सतहत्तर लाख अट्ठारह हज़ार चार सौ इक्कीस, जो इसका ट्रेड वॉल्यूम शेयर रहा आज का। अगर इसके बावन वीक हाई की बात करूँ सात सौ सोलह रुपये इसके बावन वीक हाई, बावन वीक लो की बात करता हूँ तो बावन वीक लो बना था इसका एक सौ एक रुपये पचपन पैसे, जो बाईस अप्रैल को बना था, जो पिछले महीने की बाईस अप्रैल को।
तो दोस्तों अभी इसका जो प्राइसिंग है उसे सोलह रुपये एक सौ पचानवे पैसे और लो के काफ़ी करीब है अपने। तो इसी पे आज हम चर्चा करेंगे। तो अगर हम इसके डिलीवरी परसेंटेज की बात करूँ तो डिलीवरी परसेंटेज एक बार फिर अगर मैं कल की बात करूँ तो कल भी सात दशमलव छः दो परसेंट के आसपास ही थी, सात दशमलव के आसपास थी और आज भी इसमें डिलीवरी यही देखने को मिली है। तो डिलीवरी परसेंटेज में कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है आज। और अगर ये बारह मई की रिपोर्ट की बात बता रहा हूँ मैं, और अगर आज की डिलीवर क्वांटिटी शेयर की बात करूँ तो अट्ठाईस लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ सत्तानवे शेयर इसमें आज डिलीवर हुए हैं। तो अब हम चलते हैं दोस्तों इसकी चार्ट कॉर्नर पर और वहाँ से इसको एनालाइज करेंगे। बट उससे पहले मैं बता देना चाहूँ चाहता हूँ तो जो कल हमारे वीडियो पर कमेंट आए थे उनका मैं सबसे पहले रिप्लाई देना चाहूँगा। तो हमारा जो सबसे पहला कमेंट वीडियो पर से रिलेटेड जो है वो है प्रशांत जी का। तो प्रशांत जी का क्वेश्चन है, sir I have a सात सौ पचास R B L shares on one thirty four, what should I do, please suggest. तो मैंने इनको कल ही रिप्लाई भी किया था, बट मैंने जैसे बोला कि वीडियो में रिप्लाई करना ज़रूरी है तो मैं इसमें वीडियो में भी रिप्लाई करता हूँ। तो मैंने इनको कल इनको मैं रिप्लाई किया था कि प्रशांत जी आप प्लीज़ होल्ड इट करें इसको एक से दो वीक के लिए और इसमें आपको मूव देखने को मिलेगा। प्लीज़ प्रशांत जी आपको मैं एक बार फिर रिपीट करता हूँ, इसमें एक से दो वीक के लिए आप इसमें होल्डिंग बनाए रखें और इसमें आपको मूव देखने को मिलेगा। तो चलिए अब हम देखते हैं वो दूसरा कमेंट तो जो हमारे वीडियो पर आया था। तो दूसरा कमेंट की बात करूँ तो दूसरा कमेंट है महेश साहू का। महेश साहू का सवाल है, मैंने आरबीएल बैंक में 125 के रेट से ख़रीदा थे, मुझे क्या करना चाहिए? अगर महेश साहू आपने 125 के रेट से अगर आरबीएल बैंक शेयर खरीदे हैं तो प्लीज़ आपको होल्डिंग बनाए रखनी और आपका टारगेट होगा एक वन थर्टी फाइव के आस, one thirty five, one thirty five से वन फोर्टी के आसपास इसका आज का टारगेट होगा। वहाँ पर आप एग्जिट करके प्रॉफिट बुक करके निकल निकल सकते हैं। प्लीज़ पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हो गया हमारा दूसरा कमेंट और हमारा तीसरा कमेंट जो है हम अपनी आगे की वीडियो में बताएंगे। तो चलिए हम आप अपनी चलते हैं सबसे पहले चार्ट कॉर्नर पे, वहाँ से इसको एनालाइज करेंगे कि कल के लिए इसमें क्या स्ट्रेटजी अपनाई जा सकती है। तो दोस्तों अब हम आ गए आरबीएल बैंक के चार्ट कॉर्नर पर और यहाँ से इसका आज के कारोबार की बात करूँ तो सबसे पहले मैं एक दिन की तो एक सौ चौदह रुपये सात पैसे के साथ ये ओपन हुआ, दो रुपये के आसपास ये डाउन में खुला जरूर, बट इसके अंदर फिर एक बार गिरावट आई एक सौ ग्यारह पर। ये जो हम बता रहा था कि ये जो नौ बज के पंद्रह मिनट से दस बज के पंद्रह मिनट का जो समय है, इस टाइम पर मार्केट बहुत वोलेटाइल होती है। तो उस टाइम पर प्लीज़ ना तो बाय करें ना सेल करें, मेरे हिसाब से तो आपको जो ठीक लगे वो कर सकते हैं, बट इस टाइम पर कुछ नहीं करना चाहिए। जैसे मैं बता रहा हूँ एक सौ बारह, एक सौ चौदह के साथ ये ओपन होता है और यहाँ पर नौ बज के चालीस मिनट पर, नौ बज के पंद्रह मिनट पर एक सौ चौदह है और नौ बज के चालीस मिनट पर एक सौ ग्यारह रुपये दिखाया।
बट उसी के साथ फिर ये दस बज के पंद्रह मिनट पर फिर एक सौ तेरह हो गया, ये देखिए। तो यहाँ पर एक घंटे में जो है ना मार्केट बहुत वोलेटाइल होती है, तो प्लीज़ इस इस टाइम पीरियड से दूर रहें जो रिटेल निवेशक है। तो चल अब ये अब हम देखते हैं। तो यहाँ पर दस बज के पैंतालीस मिनट से एक सौ बारह गया, फिर डाउन में गया, फिर यहाँ, तो यहाँ पर ये इसी के आसपास ये ट्रेड करता रहा एक सौ बारह एक सौ तेरह, तो एंड तक यहाँ रहा। बट यहाँ जैसे ही दो बजे, और जैसे मैं बताता हूँ दो बज दो बजे से ढाई बजे से साढ़े तीन बजे के आसपास वो टाइम भी है वोलेटाइल का होता है, जो वहाँ पर मार्केट वोलेटाइल होती है, शेयर्स में मूव देखना, स्टॉक्स में मूव देखने को बराबर मिलता है। तो यहाँ से ये दो बज के पच्चीस मिनट पर एक सौ तेरह का प्राइस है, यहाँ से फिर ये जंप मारता है एक सौ अट्ठारह पर। जी हाँ, तीन बजे आधे घंटे के अंदर ये हो जाता है एक सौ तेरह से एक सौ अट्ठारह, पाँच रुपये की काफ़ी अच्छी जंप मारने के बाद फिर ये मार्केट फिर ये नीचे जाता है, फिर ये एक सौ पंद्रह के आसपास आ जाता है तीन बज के पंद्रह मिनट पे। तो यहाँ पर ज़्यादा बिकवाली होती है जो कि इंटरडे के स्क्वायर ऑफ करते हैं, तो यहाँ फिर एक बार बिकवाली होती है, फिर एक सौ पंद्रह रुपये नब्बे पैसे पाता है, फिर ये यहाँ पर एक सौ सोलह रुपये पचानवे पैसे साढ़े तीन बजे क्लोजिंग देता है। तो ये थी आज के कारोबार की डिटेल। अब हम देखते हैं इसके पाँच दिन के चार्ट के ऊपर चलते हैं। तो पाँच दिन का चार्ट है, एक सौ बीस रुपये पे इसका छः मई को प्राइस था और यहाँ रहा था एक सौ पैंतीस। तो एक सौ सात मई को जो इसका प्राइस था एक सौ पैंतीस था, फिर एक सौ तैंतीस रहा है सात मई को ही, फिर ये आठ मई को एक सौ उनतीस होता है। बट आठ मई के बाद इसमें गिरावट देखने को बराबर मिल रही है। आठ मई से आज की डेट की बात करूँ तो बारह मई हो चुकी है, चार दिन से इसमें भारी गिरावट देख सकते हैं आप। इसके जो चार्ट है इस टाइम पर चार दिन से भारी गिरावट इसमें देखने को मिली। चार दिन में इसमें दस परसेंट के आसपास इसमें गिरावट देखने को मिली, देख सकते हैं दस परसेंट लगभग तेरह रुपये की इसमें गिरावट देखने को मिली है आठ मई से बारह मई के बीच। तो यहाँ पर बराबर इसमें गिरावट देखने को मिली। तो अभी ये क्लोजिंग देते देते भी इसमें गिरावट देखने को मिला है। तो फिर मैं इसमें आपको ALART करना चाहूँगा कि प्लीज़ अभी इसमें फ्रेश बाइंग का बिल्कुल ना करें, बिल्कुल दूर रहे। फ्रेश बायर जो है, फ्रेश बायर हैं तो प्लीज़ वो फ्रेश बायर दूर रहें, फ्रेश बाइंग इसमें बिल्कुल नहीं करनी है। तो दोस्तों मैं बता रहा था आपको तीसरा जो हमारा कमेंट आया था वो था ब्रिजेश। ब्रिजेश का जो सवाल था, मैंने एक सौ उन्नीस रुपये सत्तर पैसे में लिए हैं दस तारीख को और बाय करना सही है। तो इनका क्वेश्चन है, मैंने एक सौ उन्नीस रुपये में सत्तर पैसे में बाय करे थे और अब मैं क्या इसमें और बाइंग कर सकता हूँ? तो ब्रिजेश आप प्लीज़ अगर आपने यहाँ तो बाई कर लिया एक सौ उन्नीस के आसपास, बट अभी आप बाई ना करें। मेरी राय ये होगी, the market India हमारी टीम की राय ये होगी कि आप अब इसमें अभी बाई ना करें और इसमें वेट एंड वॉच कर देखें। आपको जहाँ पर 105 और 103 के आसपास अगर ये पहुँचता हुआ दिखे, क्योंकि मुझे लगता है दो से तीन दिन के आसपास ये यहाँ पर देखने को मिल सकता है, क्योंकि बैंक निफ्टी में भारी गिरावट देखने को मिल रही है और मिल सकती है आगे को भी।
तो प्लीज़ अभी इसमें बाइंग ना करें और एक सौ आज एक सौ पाँच के आसपास इसमें बाइंग कर सकते हैं आप। तो ये था ब्रिजेश का आंसर। तो प्लीज़ आपका भी कोई वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चन होता है तो प्लीज़ हमें वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चन कीजिए और कमेंट करके पूछिए और हम आपका रिप्लाई करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो अब हम चलते हैं अपनी वीडियो के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ मैं जैसे बता रहा था कि यहाँ पर आठ मई से बारह मई के बीच इसमें दस परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिली और ये गिरावट अभी भी बार बराबर जारी है। तो प्लीज़ फ्रेश बायर जो है इसे दूर रहे। एक सौ पाँच के आसपास मैं राय दूंगा कि फ्रेश बाइंग इसमें कर सकते हैं और जिनकी जो पुरानी होल्डिंग है तो प्लीज़ होल्डिंग बनाए रखें। जिनका एक सौ तीस के आसपास है, एक सौ पच्चीस के आसपास है, जो मेरे कमेंट आ रहे हैं मैं जब बता रहा हूँ आपको, तो प्लीज़ ये जो जितने भी हैं प्लीज़ होल्डिंग बनाए रखें और अपना जो इसका टारगेट लेके चलेंगे, जिनका एक सौ पच्चीस के आसपास है तो एक सौ पैंतीस का टारगेट लेके चले, वहाँ पे उसको स्क्वायर ऑफ करें। एक सौ दो वीक के अंदर इसमें मूव देखने को मिला। बट अभी जो फिलहाल है कल की कल में हमें क्या करना है इसका, अगर आपको इसमें ट्रेड करनी, करनी है तो प्लीज़ इंटरडे में करें। इंटरडे में इसको सेल कर कर प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अपना। तो प्लीज़ इसको कल के लिए राय ये होगी। और जैसे मार्केट का मूव हुआ उस हिसाब से भी आप इसमें खरीदारी या बिकवाली कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को एक ये आपको मूव वीडियो का पर्पस यही होता है कि आपको एक दिशा दिखाना, तो वीडियो से वीडियो को देखे और समझे तो तभी उसमें कुछ करे और अपना माइंड भी ज़रूर लगाए। तो ये थी हमारी आरबीएल पे आज की राय। तो thank you for watching this video और प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और प्लीज़ कमेंट करके अपने क्वेश्चन जरूर पूछें, हम आपका रिप्लाई करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching this video. आज के लिए इतना ही, गुड बाय।